Hello everyone, welcome to VIDYANJALI IAS. SSC CGL के ओल्ड ईयर पेपर पर बेस्ड अभी हमारी जीके की सीरीज चल रही है और इस सीरीज में आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं PART-11 QUESTION NUMBER 1 से लेकर के QUESTION NUMBER 5 तक। 10 पार्ट्स ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। ये पार्ट्स जिन्होंने भी नहीं देखे हैं वो इन पार्ट्स को देख लें और टेलीग्राम हमारे चैनल पर जा कर के अपना मॉक टेस्ट भी अटेम्प्ट कर लें और वहाँ फिर आपको कोई भी क्वेश्चन में दिक्कत होती है तो आप वीडियो पर उसका पूरा एक्सप्लेनेशन देख सकते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं QUESTION NUMBER 1 से। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, आपको ये नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे सारी क्लासेस के, और सब्सक्राइब करने में आपका कोई पैसा तो लगता नहीं है। The railway system connecting Saint Petersburg to Vladivostok, ये कौन सा रेलवे सिस्टम है जो सेंट पीटर्सबर्ग को व्लादिवोस्टोक से कनेक्ट करता है? देखो एक्चुअल में ये क्वेश्चन इन्होंने ऐसे ही नहीं पूछ लिया है। बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये लग रहा होगा कि पता नहीं क्यों किसी दूसरे कंट्री के रेलवे सिस्टम को पूछ रहा है। ये ट्रांस साइबेरियन रेलवे सिस्टम है जो कि रसिया का है, ठीक है। और इसको इसलिए पूछा है कि ये वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट रेलवे सिस्टम है और एशिया से लेकर के स्टार्ट होता है ये और दूसरी तरफ यूरोप तक जाता है, तो इसलिए इसका बहुत इंपॉर्टेंस है। दूसरी बात, साइबेरियन साइड से ही रसिया ने अपनी एक ट्रेन वगैरह चलाई थी जिसमें जो विंडो वगैरह से आप साइबेरिया साइब साइबेरिया के जो बर्फ़ हैं, वहाँ पर आइस के पहाड़ हैं, उन सबको आप देख सकते हैं। एज ए टूरिज्म के जो है पर्पज़ से उन्होंने ये ट्रेन चलाई थी एक इसी रूट पर, तो इसलिए भी ये काफ़ी पॉपुलर है। प्लस साइबेरियन वाले रीजन को आप जानते ही होंगे कि वहाँ पर मतलब ईयर लॉन्ग बर्फ़ जमी रहती है और बहुत ठंड पड़ती है, तो वहाँ का टूरिज़्म कराने के लिए रसिया ने ऐसी कुछ ट्रेन वगैरह चलाई थी, तो इसलिए इस रीजन को, रसिया की ट्रेन को, रेलवे को यहाँ क्वेश्चन में डाला गया है। और ये एक्चुअल में करंट अफेयर का क्वेश्चन था, लेकिन इसके करंट अफेयर के बैकग्राउंड में इस क्वेश्चन को डाल दिया गया, ठीक है। ये आप देख लीजिए, करीब 9300 किलोमीटर दूर का मतलब इसकी डिस्टेंस है और इसका नाम है ट्रांस साइबेरियन रेलवे। अब आप देख लीजिए, देखो यहाँ से स्टार्ट होता है रसिया के ईस्टर्न कॉर्नर से, ठीक है, और इधर आपका पैसिफिक ओशियन आ जाता है, यहाँ से स्टार्ट होता है। देखो यहाँ पर साउथ कोरिया है, यहाँ पर आपकी नॉर्थ कोरिया है, जापान है। तो आप इधर देखो कि एशिया के इस कॉर्नर से होते हुए यहाँ एशिया के इस वाले पार्ट से लेकर के और यहाँ यूरोप तक जाता है ये, सेंट पीटर्सबर्ग तक। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये हो जाता है और दुनिया की सबसे लंबी रेलवे लाइन ये है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम जान लेते हैं कि रेलवे का ही अगर क्वेश्चन आया है तो हो सकता है इस बार कुछ इंडियन रेलवे से क्वेश्चन पूछ ले।
तो देखो इंडियन RAILWAY का एक लोगो है, अभी तक इससे क्वेश्चन बहुत कम पूछे गए हैं, बहुत ज़्यादा पॉपुलर क्वेश्चन नहीं है, लेकिन इंडियन RAILWAY का जो लोगो है, जो शुभांकर है, उसका नाम है आपका भोलू, ठीक है, <laughs> ध्यान रखिएगा, भोलू इसका नाम है। और इसको है क्या है, एक एलिफेंट है और एलिफेंट को उन्होंने एक ड्रेस पहना रखी है, किसकी, RAILWAY के गार्ड की, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा कि जो शुभांकर इंडियन RAILWAY का है, जिसको हम क्या कहते हैं, भोलू। और इंडिया की फर्स्ट जो पैसेंजर रेल चली थी वो मुंबई के बोरी बांदर से लेकर के थाने तक चली थी, ठीक है। चौंतीस किलोमीटर इसने डिस्टेंस कवर की थी उस समय पर, ठीक है। अब आपसे मैं पूछ लेता हूँ, बताओ कौन सी ईयर में, चलो नहीं हमें लिखने वाला था, कौन सी ईयर में इंडिया में फर्स्ट टाइम ये जो RAILWAY है वो सबसे पहली ट्रेन चली थी, मुंबई से लेकर के थाने तक चली थी, ठीक है। तो बताइए ज़रा मुझे कमेंट्स में। अब और कुछ जान लेते हैं एक्स्ट्रा कि इंडियन रेलवेज़ के चार ऐसी रेलवेज़ हैं, मतलब इन, सॉरी इंडियन RAILWAY जो है वर्ल्ड की फोर्थ लार्जेस्ट RAILWAY है, प्लस साथ में ही हमारे यहाँ चार ऐसी रेलवेज़ हैं, ऐसे RAILWAY रूट हैं जिन्हों जिनको यूनेस्को ने रिकॉग्नाइज़ किया है क्या, as a world heritage site, ठीक है। विश्व धरोहर सूची में शामिल हैं भारत की चार RAILWAY रूट, कौन कौन सा, Darjeeling Himalayan railway, Chhatrapati Shivaji terminal और आपका नीलगिरी माउंटेन RAILWAY और कालका शिमला RAILWAY. अभी दो RAILWAY और हैं जिन पर विचार चल रहा है, वो भी शायद बहुत जल्दी इसमें इंक्लूड कर ली जाएंगी। तो ये जो चार हैं इनको आप बहुत अच्छे से याद कर लीजिएगा, यहाँ से क्वेश्चन बनने के पूरे पूरे चांसेस होते हैं, क्योंकि इन पर गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा जो है एम्फेसाइज कर रही है टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए, ठीक है। पहाड़ों में से RAILWAY चलती हैं और आप आसपास के एरिया को देखते हो बहुत मज़ा आता है, ठीक है। चलिए अब पूछा था इन्होंने क्वेश्चन कि दस अप्रैल, टेंथ ऑफ अप्रैल 2022 को छत्तीसगढ़ का चीफ मिनिस्टर कौन था। तो देखो छत्तीसगढ़ का चीफ मिनिस्टर कौन था, छत्तीसगढ़ के चीफ मिनिस्टर भूपेश बघेल थे उस समय पर, आज भी यही है, ठीक है, क्योंकि ये उस समय पर काफ़ी चर्चा में रहे थे, कुछ विवादित बयान वगैरह उन्होंने दिए थे, तो हो सकता है ये क्वेश्चन इसलिए आया हो, ठीक है। अब हम जान लेते हैं छत्तीसगढ़ के बारे में थोड़ी सी बेसिक चीज़ें। इसकी कैपिटल क्या है, रायपुर है, और छत्तीसगढ़ को मध्य प्रदेश में से कट करके बनाया गया था, ठीक है। और उधर झारखंड को बनाया गया था बिहार से अलग करके, ठीक है, और उत्तराखंड को अलग करके बनाया गया था यूपी से, तो ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। गवर्नर वहाँ के कौन है, सुश्री अनुसुईया उइके, ये वहाँ की कौन है, गवर्नर हैं। और छत्तीसगढ़ की लार्जेस्ट सिटी कौन सी है, वो है रायपुर, ठीक है। हमने भी रहे हैं अपनी सर्विस के दौरान इस एरिया में। अब फिर क्या है आपका ऑफिशियल लैंग्वेज कहाँ की कौन सी है, हिंदी है, और छत्तीसगढ़ में टोटल सत्ताईस डिस्ट्रिक्ट हैं, ठीक है। अब मैं आपसे क्वेश्चन पूछ लेता हूँ, चलो भाई बताओ मेरे को कि छत्तीसगढ़ आसपास के कौन-कौन से स्टेट से कनेक्टेड है, ठीक है, बताइए ज़रा मुझे कमेंट्स में।
चलिए हम क्वेश्चन नंबर थर्टी, अ, थर्ड पर आते हैं। द इलेक्ट्रिसिटी अमेंडमेंट बिल 2022 इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। तो एक्चुअल में जब ये बिल था तो ये बिल कौन सा था, किस नाम से था, अर्थात किस ईयर का बिल था ये। तो देखो ये एक्ट हुआ करता था, आज भी है ये एक्ट, जिसका नाम है इलेक्ट्रिसिटी एक्ट, ठीक है। तो ये 2003 का एक्ट है, इसी में अमेंडमेंट करने के लिए ये वाला बिल आया है। तो ये क्वेश्चन बड़ा इजी सा था, बड़ी आसानी से आप इसको बता सकते थे। अब देखो इस एक्ट में कुछ नई चीज़ की गई है जिसको आप समझ करके आपको मज़ा आएगा कि हाँ यार ये कुछ नया होने जा रहा है। कि अभी तक क्या था कि मान लीजिए आपका कोई एक कॉलोनी है और वहाँ पर आपको किसी एक रे-, एक जो है इलेक्ट्रिसिटी लाइन है उसी में से आपको कनेक्शन मिलता था और कोई दूसरी कंपनी उस एरिया में अपना जो है इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई नहीं कर सकती थी, ठीक है। लेकिन अब इस एक्ट में क्या किया गया है कि अब एक ही एरिया में, एक ही क्षेत्र में, मान लो ये आपका कोई विलेज है या आपका कोई शहर है, उसमें ही आपको मल्टीपल कंपनीज हो सकती हैं जो आपको बिजली सप्लाई करें। मान लीजिए आपको कोई ए नाम की कंपनी है, उससे बिजली मिल रही है आपको 20 घंटे, और दूसरा आपको एक दूसरी कंपनी है बी नाम की, वो आपको हो सकता है बिजली देगी 23 घंटे या 22 घंटे। तो आप क्या करेंगे, यहाँ से कनेक्शन को कट करवा लेंगे और यहाँ से कनेक्शन अपना जुड़वा लेंगे, नया कनेक्शन ले लेंगे। क्यों? क्योंकि आपको यहाँ से बेहतर सुविधाएं मिल रही हैं, स्टेबल वोल्टेज मिलेंगे या फिर ऐसा कुछ। तो ये इन्होंने इस बिल में ऐसा चेंज लेकर के आए। चलिए क्वेश्चन नंबर 4 पर आते हैं। Which of the following sites is located on the hills near the Brahmaputra valley on the way to China and Myanmar. China और म्यांमार के रास्ते पर निम्नलिखित में से कौन सा स्थान देखने को मिलता है हमें ब्रह्मपुत्र वैली में? तो भाई ये स्थान कौन सा है? देखो ये स्थान है आपका डाउजली हार्डिंग, ठीक है, डाउजली हार्डिंग ये एक स्थान है, ये वहाँ पर हमको देखने को मिलता है। जरा इसके बारे में जान लेते हैं कि ये क्यों पूछा है। देखो ये एक न्यूलिथिक साइट है, नवपाषाणकालीन साइट है, ठीक है, दीमा हसाओ डिस्ट्रिक्ट में है, असम के में। अब हुआ क्या था कि यहाँ पर कुछ खोज हुई थी, कुछ खुदाई हुई थी, एक्सकेवेशन हुए, तो उसमें आपको मोटार्स और पेस्टल्स मिले, जिसको कहते हैं ना सिलबट्टा, जिस पर चटनी वगैरह बनाते हैं, कुछ ऐसे जो है टूल्स वगैरह वहाँ पर मिले। तो उस क्षेत्र में ये काफ़ी पुराना बहुत इंपॉर्टेंट साइट है, इसलिए इसको क्या कर लिया गया, पूछ लिया गया, ओखली और मूसल भी कह देते हैं इसको। ऐसे कुछ औजार इस एरिया में मिले हैं और नॉर्थ ईस्ट, पूरे पूरे नॉर्थ ईस्ट रीजन में ये पहली स्ट्रेटिफाइड साइट है। स्ट्रेटिफाइड साइट का मतलब है, मान लो ये एक सभ्यता हो गई, इसके नीचे और खुदाई करेंगे हम तो हो सकता है एक कोई और नई सभ्यता मिले, उसके नीचे कुछ और भी मिले, तो इसको कहते हैं हम परतदार या स्ट्रेटिफाइड साइट। अब देखो बाकी के ऑप्शंस को भी समझ लेते हैं। जो मेहरगढ़ है वो इंडस वैली सिविलाइजेशन से है, और ये आपका कहाँ पर है इसको देख लेंगे अभी हम। पयमपल्ली, ये भी ऐसी ही एक बहुत प्राचीन जो है प्राग ऐतिहासिक कालीन जो स्थल है। गुफ कराल, ये भी किसका है, आईबीसी से रिलेटेड है। आओ एक एक करके देख लेते हैं। मेहरगढ़, ये भी नियोलिथिक एज की एक साइट है और इस समय बलूचिस्तान पाकिस्तान में है ये, ठीक है। और किससे रिलेटेड है ये? ये आपका IBC Indus valley civilisation, Sindhu घाटी की सभ्यता से रिलेटेड है। और हमारे यहाँ इसमें सबसे पुराने फार्मिंग के एविडेंसेस यहाँ पर मिले हैं। फार्मिंग के एविडेंसेस, इसका मतलब है कि यहाँ पर कृषि के बहुत पुराने साक्ष्य मिले हैं। भारत में सबसे पुरानी कृषि के अगर साक्ष्य मिले हैं तो वो यहीं पर मिले हैं। मीन्स यहाँ के साक्ष्य ये बताते हैं कि जो इंडस वैली सिविलाइजेशन थी, जिसको हम हड़प्पा सभ्यता भी कह देते हैं, ठीक है, हड़प्पा सभ्यता से भी पुराने साक्ष्य यहाँ पर मिले हैं। मतलब हड़प्पा सभ्यता से पहले भी यहाँ पर कोई सभ्यता थी, ऐसे कुछ इंडिकेशंस, ऐसे एविडेंसेस यहाँ पर मिले हैं। अब आते हैं गुफ कराल पर। गुफ मीन्स होती है गुफा, ठीक है, कराल मीन्स मकान जैसा कुछ। तो गुफ कराल एक जगह है, कहाँ, जम्मू कश्मीर में। और यहाँ पर बेसमेंट अर्थात गर्तावास, पिट ड्वेलिंग मीन्स बेसमेंट में रहने के सबूत मिले हैं कि यहाँ के उस समय की सभ्यता के जो लोग थे वो बेसमेंट में रहते थे, ठीक है। वहाँ पर क्वेश्चन ऐसे आएगा कि कहाँ पर गर्तावास के साक्ष्य मिले हैं, हिंदी वालों के लिए कह रहा हूँ। तो मतलब गड्ढों में अंदर ज़मीन में गड्ढा खोद करके और वहाँ मकान बना करके रहते थे अपने कमरे वगैरह, इसी को हम पिट ड्वेलिंग भी कहते हैं, ठीक है। तो ये कहाँ मिले, गुफकराल। और गुफकराल कहाँ पर है, जम्मू कश्मीर में। बहुत रिपीटेड क्वेश्चन है तो इसको याद कर लीजिएगा। क्वेश्चन हम और नेक्स्ट ऑप्शन हमारा क्या था, पयमपल्ली। तो देखो पयमपल्ली एक गांव है तमिलनाडु में और ये नियोलिथिक और मेगालिथिक पीरियड की जगह है। मेगालिथिक का मतलब होता है बड़े बड़े पत्थर, ठीक है, बड़े बड़े पत्थरों से कुछ बनी हुई चीज़ें, ऐसी चीज़ मिली है। और ये नियोलिथिक एज की ही वहाँ पर एक साइट थी कि वहाँ पर भी नवपाषाणकालीन सभ्यता के कुछ सबूत मिले थे, एविडेंसेस मिले थे, इसलिए इसको भी काफ़ी पॉपुलर है और रिसेंटली न्यूज़ में रहा था 2022 में ये वाला गांव। आगे बढ़ते हैं भाई, ये आप देख लीजिए कि मैं आपको यहाँ पर इसको बड़े ठीक से दिखा देता हूँ, ठीक है। ये देखो आप एक बार देखो, ये आपको दिखा दिया अगर मेहरगढ़, तो आप क्लियर हो गए होंगे कि यार मेहरगढ़ इंडिया चाइना के बॉर्डर पर मिलने का तो कोई मतलब नहीं है, ठीक है। चलिए एक ये रहा आपका पयमपल्ली, ठीक है। तो पयमपल्ली तमिलनाडु में है, ये इधर हो ही नहीं सकता। ये पल्ली मल्ली इस टाइप के जो नल्लूर मल्लूर ऐसे कुरनूल है ना, ऐसे टाइप के नाम जो होंगे हमको साउथ इंडिया में ही मिलते हैं, ठीक है। इधर देखो यहाँ आपका कोल, ये रहा आपका डाउजली हार्डिंग, तो ये आपको कहाँ मिलता है, चाइना और म्यांमार वाले उस रूट पर मिलता है हमको, ब्रह्मपुत्र घाटी के आसपास वाले रीजन में, ठीक है। ये हो गया आपको बुर्ज होम, ये भी इंडस वैली सिविलाइजेशन से रिलेटेड है। कोल्डिहवा, ये भी इंडस वैली से है। मेहगारा भी इसी से रिलेटेड है। भीमबेटका की गुफाएं तो आपको पता ही है कि ये महाराष्ट्र में है और ये काफ़ी पॉपुलर है।
इनको फिर आप याद रख लीजिएगा कि थोड़ी बेसिक बेसिक सी इन्फॉर्मेशन आपके पास में होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आते हैं। With which of the following states is the folk dance Tarang Mel associated? कौन से राज्य से आपका तरंगमेल जो नृत्य है, ठीक है, ये जुड़ा हुआ है? तो देखो ये जुड़ा हुआ है आपके गोवा स्टेट से, ठीक है। देखो हाँ दोस्तों यार, आपसे एक रिक्वेस्ट करनी थी कि बहुत सारे स्टूडेंट्स जो मेरे को व्हाट्सएप पर अपने कमेंट्स भेजते हैं या कुछ भी अपने डाउट्स वगैरह पूछते हैं, उन्हीं डाउट्स को यदि आप चैनल पर कमेंट में करेंगे तो अच्छा लगेगा, थोड़ा और लोगों को भी इससे इंस्पिरेशन मिलेगी कि चैनल पर कुछ एक्टिविटी चल रही है और हमको भी इससे सपोर्ट मिलेगा। तो प्लीज़ आप कमेंट्स करें कहाँ पर, जो है चैनल पर, या वहीं पर अपने डाउट्स वगैरह को पूछें, हम उनको सबको रिप्लाई करेंगे। हाँ तो देखो जो तरंगमेल डांस है ये कहाँ का है, ये गोवा का है, ठीक है। और इसको अब जान लेते हैं थोड़ा सा बेसिक डिटेल में, ठीक है। ये युवावस्था का जश्न मनाता है। इस डांस को काफ़ी स्पीड में करते हैं कि आप देखोगे तो ये लगेगा कि भाई वाह क्या स्पीड में डांस हो रहा है ये, ठीक है। और ये एक्चुअली होली और दशहरा के आसपास पर इसको किया जाता है, होली पर भी किया जाता है और दशहरा पर भी किया जाता है, जो कि हिंदुओं के बहुत बड़े त्यौहार हैं, ठीक है। अब देख लेते हैं छाऊ नृत्य, कुछ एक एक्स्ट्रा देख लेते हैं ना, कुछ और भी कभी क्वेश्चन आए तो। तो छाऊ डांस जो है कहाँ कहाँ पर होता है, झारखंड में होता है और उड़ीसा में होता है और वेस्ट बंगाल में होता है, ठीक है। इन सब के फिर अलग-अलग इनकी फॉर्म्स हैं कि सरायकेला छाऊ ये झारखंड का है, मयूरभंज छाऊ ये उड़ीसा का है और पुरुलिया छाऊ ये कहाँ का है, वेस्ट बंगाल का। तो एक्चुअल में आपको पता ही होगा कि झारखंड और उड़ीसा और वेस्ट बंगाल ये तीनों को तीनों आपस में एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड हैं और उनका कल्चर लगभग लगभग सेम है, ठीक है। तो ये वहाँ से रिलेटेड ये क्या है, डांस है। गरबा को आप जानते होंगे कि ये उड़ी उस वहाँ का गुजरात का है। डांडिया को भी आप जानते होंगे कि ये भी गुजरात का है, ठीक है। चलिए ये आपके जो है चार पांच डांसेज और एक्स्ट्रा आपके लिए हो गए। देखो आपको काम क्या करना है, रिवाइज करना है बार बार, ठीक है। और आप देखिएगा कि आपको ssc का जब सीजीएल का मेंस आएगा तो उसमें हमारी सीरीज से साठ से सत्तर परसेंट क्वेश्चन आपको यहीं से मिल जाएंगे इस सीरीज से, ठीक है। और अभी तो करीब तीन महीने के आसपास हैं, डेली हम एक जो है वीडियो लेकर के आ रहे हैं। बाद में जब मेंस नज़दीक आएगा तो हम इसमें संख्या भी बढ़ाएंगे और मॉक टेस्ट भी आपके लिए एक्स्ट्रा करवाएंगे। चलिए आज का हम ये लेक्चर यहीं पर समाप्त करते हैं। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए वीडियो यदि पसंद है, और पसंद नहीं है तो बिल्कुल भी लाइक मत कीजिए, लेकिन कमेंट में हमको बता दीजिए कि उसमें आपको क्या कमी लगी जिससे कि हम इम्प्रूव कर सकें। साथियों के साथ में थोड़ा शेयर कर दीजिए। चलिए आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। धन्यवाद, बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।